Hello friends, welcome back to my channel Pratibha Bagiya. और आज मैं तीन दिन के बाद अपने garden में आ गई हूँ और मैं तीन दिनों के लिए मायके गई हुई थी और वहाँ से आई हूँ तो देख रही हूँ कि garden में ये जो सनई के पेड़ हैं, इसमें देखिए सारी बर्ड्स खिल रही हैं। बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग हो गई है इसमें और फूल खिलने से पहले इनको तोड़ना होता है और तभी इसकी सब्ज़ी अच्छी लगती है। और फ़िलहाल अब खिल गया है तो भी मैं इसको हार्वेस्ट करूँगी और इसकी सब्ज़ी बनाऊँगी। और बहुत कुछ नया हो गया है, कुछ पौधे में बर्ड्स आई हुई थी। देखिए ये मैरीगोल्ड बहुत ही सुंदर खिल रहे हैं। और ये जो गुच्छे वाला गुड़हल था इसमें एक बर्ड थी, तो ये भी देखिए कितना सुंदर खिल गया है और कितना खूबसूरत फूल आया हुआ है इसमें। और देखिए ये इंग्लिश गुलाब है मैरून कलर का और कितना सुंदर ढेर सारी इसमें फ्लावरिंग हो गई है। देखिए, और बराबर मैं जितने भी फूल खिल जाते हैं इनको मैं तुरंत प्रून कर देती हूँ और हल्दी और एलोवेरा के साथ इसको इसकी टिप पे लगा देती हूँ तो फंगस नहीं लगेगा और पौधे बहुत अच्छे चलते रहते हैं। तो देखिए इस तरह से और भी मैंने देखा है मेरे garden में, मैं बहुत ही खुश हूँ कुछ देख करके। ये मेरा परवल का पौधा है और मैं आई हूँ तो इसकी सारी बेलें नीचे बहुत सारी बढ़ के लटक रही थी। सारी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है इनमें और काफ़ी फास्ट ग्रोथ होती है परवल के पौधे में। आ, मैं मायके गई हुई थी तो वहाँ की वीडियो मैंने डाली हुई है, आप देख सकते हैं वहाँ उस वीडियो में जाके देखिएगा, बहुत ही जल्दी और काफ़ी मात्रा में फैल गया है वो पौधा। और देखिए ये बहुत ज़्यादा फैल गया था तो मैं इसको देखिए अभी मैं इस ब्रांच को इस रस्सी से चढ़ाई हूँ और यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि इसमें बहुत सारी बर्ड्स देखिए परवल के बर्ड्स आ गई हैं। देखिए पीछे फ्रूट लगा हुआ है, ये देखिए इसमें देखिए हर नोट पे परवल लगा हुआ है। मुझे बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी इसमें फ्रूटिंग हो जाएगी। और अब मैं इसकी फ्रूटिंग, जब ये फ्रूट बन जाएंगे तब मैं दिखाऊंगी। अभी तो फ़िलहाल ये बर्ड्स बनी हुई हैं, तो ये जब बर्ड्स खिलेंगी फिर उसके बाद फ्रूट बनेगा। ये देखिए ये यहाँ पे भी सब हर एक नोट पे फ्रूट्स आ रहे हैं। और अभी जब मैं आई हूँ तो वहाँ से परवल की harvesting करके ले आई हूँ। आधा केजी के करीब मुझे परवल मिला है और ये पौधा इतना मुझे खुशी दे रहा है कि कोई केयर भी नहीं है और मैं इतना अच्छे से इसमें इतनी जल्दी फ्रूटिंग की उम्मीद तो मुझे बिल्कुल ही नहीं थी। मैं बहुत ही खुश हूँ और मैं आई हूँ तो काफ़ी सारी harvesting भी करनी है। तुरई के पौधों को मुझे निकालना है और इसमें कुछ फ्रूट्स बचे हुए थे तो मैंने छोड़ दिया था और देखिए खूब अच्छे से ये तैयार भी हो गए हैं। और भी मैं बहुत कुछ अपने garden के लिए लेके आई हूँ।
और देखिए, मैं अपने garden के लिए ये बहुत सारे पौधे मेरे पास नहीं थे तो मैं ले आई हूँ। और ये मेरा एक भाई ने मुझे दिया हुआ है, मेरा भाई आ, मेरे भाई का दोस्त है, ने कुछ पौधों के लिए कहा था, तो देखिए बहुत ही अच्छे अच्छे पौधे मुझे दे दिए हैं। मेरे पास टर्टल वाइन नहीं था, जेट प्लांट नहीं था और इस पौधे का नाम मुझे नहीं पता है, तो ये भी मुझे ला के दिए हैं। और सिंगोनियम का पौधा मुझे ये दोबारा मिला है, एक बार मिला था तो मैं मुझे उसकी केयर नहीं आ रही थी तो वो मैं लगा दी थी और ख़राब हो गया था। अब मैं ले आई हूँ, इसको लगाऊंगी। और ये स्नेक प्लांट मेरी मम्मी ने दिया है और ये कैलेंडुला की कुछ कटिंग है, मैं इनको लगाने जा रही हूँ। और अभी फ़िलहाल सबसे पहले मैं harvesting करूँगी जो भी सब्जियाँ तैयार हैं। तो देखिए ये तुरई बहुत छोटी थी जब मैं जा रही थी और आज मैं इसकी harvesting कर रही हूँ और इसके बाद मैं ये पौधे निकाल दूँगी। और अब सर्दियों की सब्जियाँ मुझे लगाना है। मैं बीज भी बहुत सारे ले आई हूँ, लेकिन बीज आपको मैं दूसरे वीडियो में दिखाऊँगी। ये देखिए, ये अब सब के सब पौधे मुझे निकालने हैं। देखिए कि करेला भी बहुत छोटा था जब मैं इसको देख के छोड़ दी थी। और अभी करेले में जिस दिन मैं जा रही थी उस दिन भी मैंने फ्रूटिंग बहुत सारी harvesting भी की थी। और इसमें देखिए अभी छोटे छोटे से फ्रूट्स मुझे दिख रहे हैं, बनने लगे हैं अब ये। देखिए एक यहाँ पे ये लगा हुआ है, बहुत छोटा है, और एक उधर भी लगा हुआ है, अभी मैं दिखाती हूँ, उसको मैं हार्वेस्ट कर लूँगी। ये देखिए ये टेढ़ा हो गया, ये बढ़ेगा नहीं, अब मैं इसको हार्वेस्ट कर ले रही हूँ। ये देखिए भिंडी भी बहुत सारी तैयार हो गई है, तो पहले मैं निकाल इनको तोड़ लेती हूँ तब दिखाती हूँ। एक ही हाथ से नहीं हो पाता है, एक हाथ से कैमरा भी पकड़ना है। और ये देखिए पिंक वाला गुड़हल, एक पिंक वाला गुड़हल खिला हुआ है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे आज garden में आके, बहुत सारी खुशी एक साथ मिली है मुझे। ये देखिए भिंडी इतनी मिली है और इतना नेनुआ है और इतना करेला। अभी सनई का भी harvesting करेंगे और कुछ बैगन भी तैयार हैं, तो चलिए कर लेते हैं। और इतना सारा, इतनी खुशी मुझे तो आ, ये अच्छा लग रहा है कि बंदर भी इस बीच नहीं आए हैं मेरे garden में। और जो कुछ मैं छोड़ के गई थी, मैं तो बहुत छोटे छोटे से बैगन को हार्वेस्ट भी कर ली थी कि बंदर आएंगे और सब ख़राब कर देंगे, तो इस वजह से मैंने कुछ छोटे छोटे भी बैगन हार्वेस्ट कर लिए थे। देखिए यहाँ पे बैगन गोल वाला है और इससे बड़े बड़े बैगन मेरे तैयार थे यहाँ पौधे में और सब बंदरों ने ख़राब कर दिया था इसके पहले। देखिए यहाँ पे अभी भी इसके फ्रूट्स गिरे हुए हैं, तो बहुत बड़े बड़े बैगन थे और वो ख़राब कर दिए थे। अब इसीलिए मैं छोटे छोटे ही बैगन तोड़ लेती हूँ।
और बरबट्टी के ज़्यादातर पौधे मैं निकाल दी हूँ। ये आ, कुछ पौधे बचे हैं, इनमें फ्रूटिंग हो रही थी। अभी भी देखिए बर्ड्स बहुत सारी बनी हुई हैं, बहुत सारे फ्रूट्स आ रहे हैं, तो इनको मैं छोड़ दी हूँ। तीन चार पौधे हैं तो इनमें जो भी फ्रूट्स लगे हुए हैं। और देखिए जब जैसे जैसे पौधे पुराने होते जाते हैं तो उनके फ्रूट का साइज़ छोटा होता जाता है, सब्जियां छोटी छोटी लगती हैं। देखिए देखिए कुछ पौधे यहाँ पे भी हैं और ये पौधा तो बिल्कुल अब सूख गया है, इसको तो मैं निकाल ही दूंगी। देखिए ये भी पौधा है, इसमें तो थोड़ा और अच्छे अच्छे अभी फ्रूट लगे हुए हैं। ये सब पौधे नए हैं और इसके पहले तो और पुराने थे तो मैं उनको निकाल दी हूँ और पौधे लगाना शुरू कर दी हूँ। देखिए ये बरबट्टी खूब अच्छी लगी हुई है। देखिए एक पौधा यहाँ पे बरबट्टी का है और एक वहाँ पे था। दो ही पौधों से मैं इतनी बरबट्टी हार्वेस्ट की हूँ और बहुत ही अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छी harvesting मिल गई है। इसमें भी देखिए तुरई के पौधे अभी पौधे में अभी ये फ्रूटिंग लग रही है और कुछ करेले के देखिए फल वहाँ पे लगे हुए हैं और एक तुरई अंदर लगी हुई है, काफ़ी ऊंचाई पर है, मुझे किसी चीज़ पे चढ़ के तोड़ना पड़ेगा। और बस। और ये देखिए ये एक ही मिर्च का पौधा है और ये पुराना है, आठ से दस महीने पुराना पौधा है और इसमें बहुत अच्छी harvesting मुझे मिलती रहती है। इसी एक पौधे से मेरी मिर्ची की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। देखिए इतनी मिर्च मैंने तोड़ ली है और अब मैं सनई की harvesting कर लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं दिखाती हूँ, क्योंकि इसको तोड़ने में बहुत समय लगता है और दोनों हाथ से जल्दी जल्दी तोड़ूंगी। ये दोस्तों मैंने इतनी harvesting कर ली है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं अभी harvesting कर रही थी तभी खूब मोटा सा बंदर आया हुआ था और हालांकि मैंने सब्जियां तो तोड़ ली हैं और फ़िलहाल चलिए अब तो अंधेरा भी हो रहा है और अब आगे की अपडेट मैं देती रहूँगी। उम्मीद है आज की अपडेट, आज की harvesting आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.